बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज के वीडियो में वन ईयर का रिज़ल्ट दिखाएंगे। शकील जिसका ताल्लुक वज़ीरिस्तान से है और इसका एक साल पहले ट्रांसप्लांट किया था और ये बैक सऊदी में होते हैं, तो सऊदी अरब से अभी आया था। तो मैं ओटी में था, इन्होंने मेरे लिए इसको वेट भी कराया, जिसके लिए मैं शकील को thank you बोलना चाहता हूँ। और स्पेशली रिज़ल्ट्स के मरीज़ अक्सर रिज़ल्ट की वो नहीं शो करते, शर्माते या कोई छुपाना चाहते, लेकिन इस तरह पेशेंट हो जो हमारे अपने इलाके का हो तो मुझे खैर कभी इनकार नहीं करते। तो शकील का जो है ना वो फुल बाल था यहाँ तक, उसका बिफोर अभी मैंने देख लिए, इसका यहाँ तक फुल सेशन हो हो चुका है एक साल पहले। ये आप लोग इसको देख सकते हो इसका, लेकिन इसका माशाल्लाह जो बाल है वो थोड़े कर लिए, इसकी वजह से फिर बहुत ज़्यादा भी लग रहा है, क्योंकि ट्रांसप्लांट में इतनी डेंसिटी लाना मुश्किल होता है। लेकिन इसकी जो बाल कर लिए इसकी वजह से फिर थोड़े ज़्यादा लगते हैं वीडियो पिक्चर में। और मेरे साथ मेरे क्लाइंट भी बैठे हुए हैं साइड पे, जिस जो पंजाब से है, तो ये मेरे वीडियो बहुत रेगुलर देखते हैं और ये वीडियो के लिए बैठा है कि वीडियो बनाएंगे। तो ये आज लाइव देख रहा है कि मैं ये रिज़ल्ट कैसे दिखाता हूँ और ये वाकई सच में इसी तरह होता है या नहीं होता है। अभी इसको इसी बालों को हम नीचे करते तो नीचे से भी आप लोगों को पता चल जाएगा कि यहाँ तक माशाल्लाह बहुत ही अच्छा कवरेज हो चुका है जहाँ तक ट्रांसप्लांट किया था। अभी इसकी इधर से थोड़ी थिनिंग है, लेकिन ये यहाँ पे गंजा नहीं है, क्योंकि यहाँ से आगे वाले बाल इधर लेट गए तो ये नीचे आ रहे तो ये जगह फिर थोड़ा खाली नज़र आता है, जो कि नेचुरली इसी तरह होता है। आ, तो शकील से भी हम रिव्यू लेंगे कि लोगों ने इसके हेयर ट्रांसप्लांट की तारीफ़ की है नहीं की है, लोग किसी कोई रिकॉग्नाइज़ कर सकते हैं। इसका सबसे बेस्ट जो वो चीज़ मुझे अच्छा लगा है ना कि बिल्कुल पता नहीं चलता कि ट्रांसप्लांट है। हेयर लाइन अगर आप लोग देख ले यहाँ तक इसके अपने आए हुए थे, मैंने एक उंगली उससे भी ऊपर रखे और वही बाल जो इसके अपने थे वो थोड़े छोटे छोटे बाल वो इसको नेचुरल लुक दे रहे। और हेयर लाइन को हम एज के मुताबिक फेस के मुताबिक रखते हैं, इस तरह नहीं होता है। देखो इसकी यहाँ तक थे, अगर मैं यहाँ तक बनाता तो बहुत ही बुरा लगता था। अपना हेयर लाइन एज के साथ ऊपर जाते हैं, हमारा हेयर लाइन फिक्स होता है। तो शकील से रिव्यू लेते हैं कि शकील क्या कहना चाहते हैं। जी शकील।
अस्सलाम वालेकुम। तो मैं ट्रांसप्लांट के लिए स्पेशल सऊदी से डॉक्टर हबीब के पास आया, तो माशाल्लाह हमें मुझे काफ़ी अच्छा रिज़ल्ट मिला इसी का, क्योंकि मेरे साथ उधर एक और बंदा भी था, उसने कई और कंट्री से किया, लेकिन मेरे और उसके रिज़ल्ट में ज़मीन और आसमान का फ़र्क था। तो वो भी बाद में मुझे गिला कर रहा था कि मैंने भी पाकिस्तान से क्यों नहीं आपने यही कहा कि डॉक्टर हबीब का। तो एनीवे आप जहाँ पे भी हो माशाल्लाह यहाँ पे डॉक्टर हबीब सर जो है ना बहुत अच्छे तरीके से ये जो ट्रीटमेंट करता है। और मेरा जो एक पर्सनल वो है कि यहाँ पे रेट इसका बहुत कम है बाकी कंट्रियों के हिसाब से, क्योंकि अदर कंट्री में जाओगे बहुत पैसा लगता है, इधर इनका बहुत कम है, तो कम पैसों में अच्छा ट्रीटमेंट ये मिलता है डॉक्टर हबीब सर के पास। तो सर यही मेरा था।
अच्छा माशाल्लाह इसने रिव्यू बहुत अच्छा दे दिया। प्राइस की बात की, प्राइस की अक्सर ये होता है कि मैं हमेशा पेशेंट्स को कहता हूँ कि प्राइस मैं मेरी एक वीडियो आने वाली है जिसमें एक मरीज़ का सर बहुत ख़राब हो गया है, किसी और बंदे से कराया है। तो जो कहते हैं कि महंगा एक बार रोए और सस्ता बार बार, तो कभी कभी लोग लालच कर देते हैं लो प्राइस के लिए तो और नॉन डॉक्टर के पास चले जाते तो उसका फिर अंजाम भी बहुत बुरा हो सकता है। ज़रूरी नहीं है लेकिन हो सकता है। आ, वो वीडियो अनकरीब आ जाएगी मेरी। और बाकी हमारी जो प्राइस है कंपेरेटिवली अगर आप देख लें नॉन डॉक्टर की निस्बत पाकिस्तान में मेरा ज़्यादा है। ज़ाहिर है वो एक बंदा डॉक्टर नहीं है तो वो कॉम्प्लिकेशन भी फैलाता है, लेकिन जो हमारे प्लास्टिक सर्जन कोलीग्स है, जो प्लास्टिक सर्जन है, अगर दूसरे शहरों के प्लास्टिक सर्जन से आप कंपेयर करें तो मेरा उससे कम है, क्योंकि मैं पेशावर में रहता हूँ। अभी इस्लामाबाद में होता तो डेफिनेटली वो लोग फिर मेरा भी ज़्यादा होता। तो मेरी यही कोशिश होती है कि मैं प्राइस इस तरह एवरेज रखूँ ताकि आप लोगों को अट्रैक्ट करो और आप लोग पेशावर का विज़िट कर लें। अब मेरे साथ जो पेशेंट बैठा है आ, दूसरे उसकी नेक्स्ट वीडियो बनानी है, वो शोरकोट उधर टोबा टेक सिंह पंजाब से, तो उससे भी रिव्यू लेंगे कि क्या चीज़ें ये ट्रैक करके आया और ये वीडियो उसकी डिमांड पे बन रही है। इसने खुद बोला था कि मैं वीडियो बनाऊंगा। Thank you for watching. अल्लाह हाफिज़।